सुफियान डिजिटल लैंड सर्वेंग एंड मैपिंग जी आंगुरबेगा मैं पहली बार DGPS की टेक्नलोजी से होगा सर्वे KML5 दिये जाएगी जिसके लिए आपको पहदराबाद से या फिर बैंगरोड सर्वेंग बुलाना पड़ता था सुफियान डिजिटल लैंड सर्वेंग एंड मैपिंग पर चाहिए वह इसी कॉपी रो, सीसी कॉपी, पाणी, फॉर्म नंबर 10, आकारबंग, प्रोंच मैप, लेवनी मैप, हाथ बस सर्वे कराना हो तो भी आप इन्हें कॉन्टेक कर सकते हैं या फिर इस तरह के रियल स्टेट के एनिमेटेड वीडियो के लिए भी आप इन्हें कॉन्टेक कर सकते हैं यादर के सुफियान डिजिटल लैंड सर्वेंग एंड मैपिंग का हाली मिनागरेशन हुआ जनाब बाबा नजर महुमत खान साहब के हाथ हो जनाब अब्दुर्जाक सहाब जो इसके मैनेजिन डिरेक्टर हैं उन्होंने 2011 से अपने शुरुआत की है और कई सालों से इस लैंड सर्वें के उन्होंने इस पैशन में और इस बिजनस में हैं और वो अब इसे एक स्टेप आगे ले जा रहे हैं इसमें जनाब सहिएद मौहिनोतीन सर्वेयर भी यहाँ पर मौझूद हैं स्क्रिन पर नमबर पर उन्होंने कॉंट्रेक्ट कर सकते हैं और आप यह सर्वेय ले सकते हैं आफिस एड्रेस हैं बिसाइड मोगल गार्डन फंक्शन हॉल टी पुचोक रिंग रोड कलबुर्गी असलाम आलेकूर रहमतुल्ला है वरकातो हूँ बड़ी खुशी और मसरत की बात है कि आज रिंग रोड पर नभी काफे या और मौगल गार्डन के बीच में जो है आज जो है सोफियान लैंड सर्वे और मैपिंग का जो है एक आफिस खुला गया है खुशकर खुबरी यह है कि इसके अंदर जो है ऐसे कांसेप गुलबरगा में इस्पेशली हमारे एरिये में नहीं था मुस्लिम इलाखों में जो अक्सर आप देखने में आ रहा है कि हमारे इलाखों में जो है लिटिकेशन पैदा हो रहा है मगर यह जो इलिटिकेशन को दूर करने के लिए अलहमदुलिल्ला यह जो नहीं टेक्नॉलिजी लेकर यह लोग आए वे हैं बिल्खुद अब्दुर रजाक साब और उनके पार्टनर्स मिलकर अलरड़ी गुलबरगा में जो है जगर सरकल पे जो है अलरड़ी एक जो टेप पकड़ने की भी जूरत नहीं अलहमदुल्ला यह जो अकसर यह इंस्रूमेंट जो है एधरबाद बैंगलूर से लाना पड़ता था गुलबरगे में अलहमदुल्ला आप यहां अवेलेबल है और यह खास बात यह हैं कि अकसर जो लिटिकेशन आते हैं कि सर्वे स सही नहीं नहीं होने से लिटिकेशन पैदा होता है और शरही साब से भी जो मसला है कि किसी की एक इंच या दो इंच भी जागिदमीन हमारे इसकर आईंगी तो खियामत के दिन हमको उसका जवाब देना पड़ेंगा यह बहतरीन शुरूआत हैं मैं अपने दिल की गहरायों से अब्दुराजाक साब और उनके पूरी टीम को मुबारक बात पेश करता हूं और अवाम उनना से गुदारिश करता हूं कि आपके प्लाट का सर्वे हो या जगों का सर्वे हो जो भी है आप जो है इनसे रब्त हासिल करिए और यह बिलकुल जो है मोगल गारडन और बड़ी खुशी और मसर्रत की बात है कि आज डिजिटल सूफिया डिजिटल लैंड सर्वे लैंड सर्वेंग एंड मैपिंग का अफिस का इनाउगरेशन हुआ है मैं हमारे अब्दूर रजाक साब को बहुत बहुत मुबारक बात देता हूँ जो मैनेजिंग डिरेक्टर है वो इस कंपनी के ये लोग की खासियत बहुत सारी है मार एक दो मैं गिनाना चाहता हूँ आप लोगों के सामें जैसा कि ये लोग डिजिटल सर्वेंग कर रहे हैं ये गुलबरगे में कोन भी नहीं कर रहे हैं ये पहली बार हमारे शहर में जो सुफियन डिजिटल लैंड सर्वेंग जो लाई है तो मैं आप सबसे गुजारिश करता हूँ कि आप सब लोग ये लोग का काम देखें मैं अभी अभी सुना कि ये लोग एक दिन में दस एकर भी कवर कर सकते हैं जो बहुत बड़ी बात है बहुत अच्छी बात है तो जितने भी जमीन के कारोबारी है आप सबसे गुजारिश है कि आपके पास आएं और आपका काम देखें मैं अल्ला से दुआ करता हूँ कि अल्ला ताला आपके काम में खेर और बरकत दे असलाँ अलेक्त जमाहरे लिहां ज्याराच सी अलेक्ड़ारों कि बात है आज हमारे हर्दिल अजीज दोस्त अब्दुलरजाक साहाब का सुफयान लेंड सर्वे मैपिंग का ओफिस इनोग्रेशन किया गया है यह ओफिस जो है यहां पर मौगल फंक्शनल के बाजू में यहां पर इसका ओफिस का इफ्तिदा किया गया है थोड़ी देर पहले और मैं खास करके हमारे अब्दुलरजाक सहाब और उनके पार्टनर उन तमाम लोगों का मैं दिल से उनका मुबारक बाद और मैं अल्ला ताला से दुआ करता हूँ कि इनके जो भी कारोबार है इसमें अल्ला ताला इनको बेशुमार बरकत से नवाज अंदे बोलके मैं अल्ला रभु लिज़स से दुआ करता हूँ सुफ्यान डिजिटल सर्वे अन्तु ऑफिस उपन माड़ी दीगी अधरलली विशेश्यवागी एन अंदरे डिजिटल सर्वे जीपीएस टोटल स्टेशन हैंड जीपीएस मत्तो ड्रोन सर्वे अन्तो लभ्या विदे अधर इंदा नम्मा जंते अगे रिक्वेस्ट एल्ला निम जमीन गोड आगे रिली लेवट आगे रिली प्लाज पाणी आगे रिली इन सम्मेश से इधर नो नम अतरा बंदरे नाउ अधु दाखलेगले नु परिशीली सी निम एन अनुकोला आगोत्ते आतारा नाउ निम गे लभ्यान ता नमाड़ कुड़ती विए अन अधुにな अने का वस्तोगणु नम अतरा इडिए अभी मैं यह बोल रहा है मेरा नाम अब्दु रजाख है और हम यहां पे डिजिटल सर्वे करते हैं वोके इससे पहले अभी भी करते हैं लोग डिजिटल नहीं करते हैं अभी हम लोग कै यहां पर digital का सर्वे करने का हमारा तोटल स्टेशन में भी करने में क्या है थोड़ा देर हो रहा है जैसा कि एक दिन का काम दो दिन लग रहे हैं अभी इसलिए हम क्या करें यहां पर डीजी पीएस करके एक नया मशीन है उसको लेकर आए गुलबर्गे में पहले बार वह क्या करता है मतलब जहां पर हम एक जग करने के लिए एक कर से दो एकर ही कर सकते एक दिन में मार्किंग मैंकिम सम्झे में सयंक्रेकर कर सकते हैं जो हम यहां पर आया और पहले से भी हम लोग है यहां पर अभी आपर एक नया ब्रांच भी ऊपन किये हम लोग मोगल फंक्शनाल के पास में टीपू चोग जो के नया नबे कैफे करके हैं उसके नियरिष्ट में हैं और माशाला पूरे लोग अच्छे से जानते हैं काम को और एक्वरेसी का ह सब्सक्राइए कि आपको मिफ़ चल जाएगा और साथ साथ स्टोर्रींग का काम मतलभ लिए अरड़गी और बाइद websites and प्र्रूंटरींग क्लिण भूरिप्सिंग करेंगे यहां पर पूरी तरह से और आप भी सैंटिशा हो इस तरह से हम काम करके देंगे और करते आ रहे हैं दुआ है आप लोग की बस यहीं बोलना चाह रहा हूं बस एक बार आके आप लोग यहां पर विजिट करेंगे पता चल जाएगा क्या है और एक बात मैं बताना चाह रहा हूं हमारा एक्सपीरेंस इसमें लगभग 13-14 साल का इसमें और एक्सपीरेंस के बारे में आप लोग जरा भी शक्मत करिए और आपका काम अच्छे से होता उसका तो हम आपको इंशाला पूरी तरह से आपको बता जेंगे आप आये होगे तो पता चल जाएगा और और भी कुछ आप लोग आ रही सकते हैं जैसा कि दूसरे गा इंदराबाद से मशीन मंगाना परता था सर्वे के लिए या बैंगलोर से मंगाना परता था जो कि हम खुद रेंट दे के मंगा के यहां के लोग के काम करके देते थे अभी इस बार हम खुद लाए हैं हमारे पास वह अविलेबल है और आप लोग आए नहीं सकते दूर गा का ओकी बस यही बोलना चाहरा हूँ शुक्रिया थैंक यू फो वाचिंग गोहच लाइक शेर और सब्सक्राइब आर चैनल